NaveenKukreja, इनका सवाल ऐसा है कि सारे प्राणी जगत में केवल इंसानों की ही बुद्धि इतनी विकसित क्यों हुई? बाकी प्राणियों की बुद्धि इंसानों से ज़्यादा विकसित नहीं हो सकती है। ये सवाल पूछने वाला जो प्राणी है यानी इंसान, ये इंसान ये जो सवाल पूछ रहा है ये इसलिए संभव है कि उसकी बुद्धि सबसे ज़्यादा विकसित हो चुकी है, इसीलिए तो इंसान बना है। यानी हम उल्टा सवाल नहीं कर सकते। प्राणी जगत में इवोल्यूशन के आखिरी के स्टेज में इंसान है, सबसे ऊपरी स्टेज है, सबसे विकसित मस्तिष्क ब्रेन हमारे पास है, उसमें विचार करने की क्षमता है। इंसान के ब्रेन में विचार करने की क्षमता थी, इसलिए हम भाषा डेवलप कर पाए। भाषा डेवलप कर पाए इसलिए हम और ज़्यादा विचार कर पाए। और रेसिप्रोकली हमारे बुद्धि का विकास यानी विचार करने की क्षमता का विकास और भाषा का विकास साथ में होते गया। बाकी प्राणी जगत में भी जो हमारे आसपास के हैं वे भी भाषा का प्रयोग करते हैं, चाहे चिंपांजी हो, चाहे इस ढंग के कुछ एप्स हो, पानी में रहने वाला व्हेल हो, जमीन पर रहने वाला हाथी हो, ये प्राणियों में सबसे विकसित ब्रेन होने वाले प्राणी हैं। इंसान से कम, लेकिन बाकी प्राणियों से ज़्यादा। इन सब ने अपनी भाषा डेवलप की है, लेकिन इन प्राणियों की भाषा मर्यादित, एक हद से बढ़ नहीं पाई है। इंसान के ब्रेन का विकास कितना हुआ है पहले जांचने के लिए, यानी समझने के लिए उस कल्चर की भाषा कितनी विकसित हुई है इसका अभ्यास किया जाता था। और जितनी विकसित भाषा होगी उतना ये विकसित ब्रेन हुआ है ये कल्चर का, ये कल्चर में रहने वाले इंसानों का, ऐसा माना जाता था। और ये रिलेशन स्पष्टता दिखता भी है। केवल भाषा तक ये बात सीमित नहीं रहती है, वो अपने इंद्रियों का अलग-अलग ढंग से कैसे उपयोग कर सकता है, अलग-अलग औजारों का, अलग-अलग साधनों का उपयोग कैसे कर सकता है, सभी क्षेत्र में वो विकास करते गया। और ये इसलिए संभव हुआ कि जो प्राणी जगत में उत्क्रांति हुई, इवोल्यूशन हुआ, उसके आखिरी छोर पर ये था और इसके, इसके पास सबसे विकसित ऐसा मस्तिष्क था, ब्रेन था।
तो केवल इंसान ही क्यों इतना विकसित हुआ है या फिर उसको विकसित ब्रेन प्राप्त हुआ है, ये सवाल ही गैर लागू है, सवाल ही करेक्ट नहीं है। क्योंकि उसके पास इतना विकसित ब्रेन है इसलिए उसने इतना विकास किया है और इसलिए ये सवाल वो पूछ भी रहा है। बाकी प्राणी इंसानों इतने विकसित हो सकते हैं क्या? देखिए, एवोल्यूशन की जो थियरी है उसके अनुसार अगर ऐसा कुछ हुआ कि प्राणी जगत में इंसान नाम की कोई चीज बची ही नहीं, पूरी तरह से इंसान की जमात खत्म हो गई और बाकी प्राणियों की जमात कायम है, तो हो सकता है कि करोड़ों साल बाद आपको बाकी प्राणी जगत में और कोई प्राणी, अब जिनमें गुंजाइश है, व्हेल में है, एप्स में है, चिंपाजी जैसे, या फिर हाथी जैसे हैं, इन प्राणियों में आपको और विकास मिल सकता है। समझो करोड़ों सालों तक इंसान रहा तो इन प्राणियों में विकास नहीं होगा, होगा डेफिनेटली होने की गुंजाइश है, लेकिन इंसान उनसे कई गुना ज्यादा विकास कर जाएगा। यानी ब्रेन के क्षेत्र की मैं बात कर रहा हूं, विचार करने की क्षमता के क्षेत्र की मैं बात कर रहा हूं, क्योंकि एक बार जो नेचर में ज्यादा विकसित प्राणी बन चुका है वो और विकास और विकास करते जाएगा। बाकी प्राणियों का भी विकास बढ़ सकता है, लेकिन वो कहाँ तक बढ़ेगा? अभी ये ये कहना कठिन है कि केवल हाथी का ही होगा कि हाथी में से कोई नया एक प्राणी और पैदा होगा इवोल्यूशन की स्टेज में, वो ज़्यादा विकसित होगा। तो गुंजाइश ये है कि हाथी है, चाहे व्हेल है, चाहे कोई एप्स है, उनमें से कोई और एक नई जमात पैदा होगी जो ज़्यादा विकसित होगी, क्योंकि उनका ब्रेन ज़्यादा विकसित होगा। ये पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। बल्कि जैसे कि जैसे आज हाथी है उसी ढंग के हाथी में विकास होगा, उसके बजाय उसमें से कोई और प्राणी जमात पैदा होगी, उसमें ज़्यादा विकास आपको देखने को मिलेगा। यानी एवोल्यूशन की थियरी का हम अभ्यास करते हैं तो उसके आधार पर ये बातें कह सकते हैं। इंसान प्राणी जगत में इवोल्यूशन के ऊपर के स्टेज में था, इसलिए ये सवाल पूछ सकता है कि इंसान क्यों बुद्धि से इतना विकसित है। ये बात सच है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।